सर्यू कांठे वसेली एक भव्य नगरी अवध जैनू नाम अने श्री राम त्याना राजा राजा परोब कारी जेती अवध वासियों ने पन एक खूब वाहला आजे कथा संभढविये राम सकल गुणधाम नी आ रामायन चे पुन्य कथा श्री राम नी नमस्कार आप जो रहाचो संदेश निउस तमारी साथ है सत्यनी साथ है संदेश विशेश साथ है हूँ छुनू पूर त्रिता युगमा अवतरित थाहेला श्री रामे सर्व धर्म संभावनों संदेश वाप्यों। युगो ना युग वित्याबाद पने संदेश आजे पन जीवंत शे। ए राम भक्तोना हैयामा जे नथी जोदा धर्म नात जातना वाड़ा कारण के तेमना हैयामा विराजे शे श्री राम। आजे पन राम ललानी मारा अने तमारा आपना सवना एवा श्री रामनी छबी दरेकना मनमा उपसी आवे शे ज्यारे एक नाम पड़े श्री राम। श्री राम पधार शे अवद नगरीमा धोल नगारा वाक शे राम लल्लाना स्वागत मा तोट शे धर्मना बंधनो सिया रामनो नाद संब्ला शे मारा अने तमारा आपड़ा सवना शे श्री राम हवे फरी उजवाशे दिवाडी भारत वर्ष मा अवद नगरीमा रूडो अवसर नजीक आवयो छे जे कडिनी वर्षो वरस्ती राजोई अती ती हवे पूर्ण धवानी छे आँखो तरसी गई हती राम लल्लानो मंदिर बनवानी रामा हवे ती आँखोंने टाठक मढ़वानी छे कारण के राम लल्ला राम मंदिर मा विराजित थवाना छे अप्रसंग फक्त हिंदू अनोच नधी तमाम धर्मना लोको प्रभूश्री रामने आवकारवा तैयारिमा लागेला छे भारत पर्ष्मा प्रभूश्री रामने तमाम धर्मना लोको आराध्य माने छे कारण के श्री राम ना अफ्तार थकीच विश्वने वसुधेव कुटुमगम ने संदेश वापेलो छे जारे सर्व धर्म संभावनी बात आवे त्यारे प्रभु श्री राम ने याद करवा पड़े श्री लामने आरादना करवानी वात आवे त्यारे कैंत्या धर्म जाती उच नीचनो भेद भुलाई जाये छे ते बाध संदेश विशेश मां करवी छे अने ते वात समझवा रामायर कार मां लोक्यू करवुज पड़े जारे जारे धर्मनी हानी थाये छे अभिमानी राक्षेश्वनों अत्याचार असय थे जाये छे रुष्यी मोनियों ब्राम्बनों मनुष्यों गो माता सहित तमाम प्रुथ्वी वासियोंने कष्ट अपाये छे त्यारे त्यारे भगवान मनुश्य अवतार धारन करेशे अने धर्ती पड़ना लोकोने कष्ट माथी मुक्ती आपेशे असुरोनों विनाश करी सत्यनी स्थापना करेशे वेदोनी मर्यादानी पण भगवान रक्षा करेशे जेरे भगवान धर्ती पर अऊवतार धारन करेचे त्यारे ते स्रुष्टी पढ़ना तमाम जिवों नू कल्यान करेचे जेती मानव अवतार माँ अफ्तरित थनार भगवान युगोना युग सुधी प्रुथ्वी पर पुजाता होए छे पगवान श्री राम नो अवतार पण श्रुष्टी पढ़ना जिवोनों कल्याण माते मानव धर्मनी स्थापना माते थेव। पगवान श्री राम तरेके पूजनिय छे। तो राम सिता जेवी। आपदर्श दंपती नी वात आवि त्यारे आजे पण सिया राम ने पहला याद कराए। कारण के प्रभू श्री राम अने माता सितानो प्रेम अथुलेतो हतोज परन्तु सन्मानिय पणातो। श्री राम ज्यारे वनवास पर रत्या तेरे श्रब्री नी जुपडी मां श्री राम पधारेचे। तेरे श्रब्री तेना माते बोर धरावेचे अने तेमनु स्वागत करेचे। प्रभुने खाटा बोर ना खावा पड़े, एटले ते एक इक बोर चाखे छे, अने प्रभुने मिठा बोर खवड़ावे छे, अहिया श्री राम त्यमना सद व्यवार अने निष्टाती प्रभावित्थाई त्यमने परम धाम जवानु वर्दाना आपे छे, प्रभुश्र अनन्य भक्तिती प्रभावित्थनार श्री रामी पन हनुमान ने पोताना सवती प्रिय भक्त मान्या छे, अने आजे पन श्री राम भक्त हनुमान नी पन तिटलाच बावती भक्ती अने पूजा कराये छे, अयोध्यानी मुलाकाते जनारा भक्तो हनुमान गठी माँ पहला हनुमान जीना दर्शन करेछे औने ते बाद श्री रामना दर्शन करेछे आ बाद हनुमान चालिसाणंी एक चोपाइती समझी शकाए चेना शब्दो छै राम दुवारे तुम रखवारे होत्न आग्ना मिनु पैसारे मतलब कि हनुमान भगवान श्री रामनी रक्षा करे छे अने तेमनी परवान की बिना कोई रामने मली शक्तू न थे इटले अहिया एक भाव छे अनमान जीनी परवान की लिवानों तेमना दर्शन करी अने ते बाद प्रभू श्री रामना दर्शन कराये छे रामायना विवित पात्रों ने प्रसंगों उल्लेक करवानों अहिया तात्पर्य श्री रामें आपिला जिवन संदिशा साथे छे श्री रामनों जिवन शीक आपे छे के क्यारेक धर्म उच नीच सहितना भेदभाव न राखवा जोईए अने तेच कारण ती बगवान राम मात्र सना तन्यूनाच नहीं परन्तु तमाम धर्म संप्रदायने लोको पन पूझनी यह माने छे अयोध्यामा आन नोत्सव मात्र हिंदोच नथी उजवता परन्तु मुसल्मान पन तेमा सहभागी थया छे जूनी वा तो भूला छे अने तेव पन श्री राम ने आवकार वा धन्गनी रहा छे संदेश न्यूस पर अयोध्यामा बस्ता मुसल्मानों पन गह रहा छे के तेमने राम कितला वहला छे पर कोई परिशानी नहीं राम के बारे में आपकी नीजी राय क्या है राम के बारे में क्या बताना क्योंकि आस्था है सबकी आस्था है अब हम लोग का मामला यह रहता है कि हम भी लोग उनी से जुड़े हुए है और बाहर के सारे तूरिस्टे आएंगे, हमारे जुद्या का नाम बढ़ेगा, हमको यही सबसे ज़्यादा खुशी है कि हमारा जुद्ध्या जो है अब वर्ल्ड में फेमस होने जा रहा है संस्कूतिक राध्धानी के तौर पर देखा जा रहा है हिंदो के और से या जुद्ध्या को खास तौर पर आपकी राए प्रभु राम को लेके क्या है नीजी राए भाई राम जी तो स्री राम चंद्र जी भगवान सबके हैं तो भाई हम लोग भी मानते है तो गंगा जमनी तहजीब जो है वो इसी धर्ती से है इसी का नाम गंगा जमनी तहजीब है हमारे हां क्या मंदिर बन रहा पता कर सकते हैं, मुसल्मान भाई मंदिर बना रहे हैं, राम लिला पर हमारे जो फूल वगएरा सब चलता है, सब ज्यादा तर पता कर सकते हैं, तो दोनों लोगों का बस कुछ ऐसे होते हैं कि आपस में गलक तिंग के होजा से बाकी कोई यहां पर ऐसी बात नहीं है. अब क्या है और आप क्या राय रखते हैं, मेरी जो अपनी राय है, आयुद्या में जो इतनी दिनों से यह विवाद चला आता है, उसका तोहल हो गया, अब हमें खुछ इस बात की है कि हम लोग यहां रह रहे हैं, रो हमारे शहर का नाम पूरे दुन्या में रोशन हो रहा है, और हम लोग यहां जितने हरसो लास से इद और रमदान मनाते हैं, उतनी हरसो लास यहां राम नोमी दर्शेरा भी मनाया जाता है, यह गंगा जमनी तहजीब की भूमी है, तो यहां पर हम लोग जो पहले जैसे रहे ते आज भी वे रहे हैं, अयुद्या मां 22 जानिवारी य राम लेल्नानों प्राण प्रतिष्टा महोच्व योजावानों छे, जे कडिनी देशवास्यो आतूरता थी राज होता हता, ते हवे नची कावी केछे, अनि आ प्रसंग मां एक बाल अंसारी पन शामेल थवाना छे, जे राम मंदिर केस मां मुख्य मुसलिम पक्षकारता, तेव भुतकार ने भुली सुप्रिम कौट ने शिर्यो माने माने जुक्या छे, अनि आजे राम लेल्लाना भवियो प्राण प्रतिष्टा माउत्सों मां आमंत्रन मेडम नार एक बाल अंसारी पोताने सोभाग्य शाड़ी माने छे, संदेश निउस साथी नी खास वात्च मात्यमने अयुद्या माचता पिकास काले उपर खुशी व्यक्त करी हम तो जुद्या के हैं जुद्या से सबसका लगाऊ है, हमारा भी लगाऊ है सभी का स्वागत है और अज़ द्यावालों के लिए एक खुशकबरी का खुशी का दिन है कि ज़ो ध्या में जो विकास हुआ है जरुष से ज़्यादा विकास यहां हुआ है सभी लोग खुश है स्वर्ग जैसा लोग कह रहे हैं जब हम लोगों से बाचित करते हैं तो कभी अयुद्या वास्यों ने ऐसा नजरा देखा नहीं अगर आज की दिन में अगर हम स्वर्ग कहे दें तो अयुद्या हो जागा ऐस सिस्थिती दिख रही है कहीं कहीं लेखिए जो आपने सुना है उसमें सच्चाई भी है कि जद्या में जो भी विकास हुए हैं बहुत ही अच्छा हुआ है जद्या काम जो है महत्त जो है हिंदू, मुस्लिम, सिक, इसाई, सारे धर्म के, सारे जात के दिविदोता भी भी हाँ विराजमान है जो भी यहां आता है जद्या वो सबके लिए असिरबाद ही देती है जो भी विकास है जो भी विकास है जो भी विकास है जो भी विकास है बात है वो हिंदूस्तान के रग रग में है क्योंकि हम तो पहले से कहते हैं वसुदेव कुटुमकम लेकिन फिलहाल जो हिंदूस्तान की परिस्तिती है आज भगवान राम अपने निजग्रू में प्रदाप अधारने वाले हैं आप कैसे देखते हैं इस पूरी इवेंट क देखिए राम सरवक्त व्याप्त थे हैं और सदा रहेंगे राम किसी व्यक्ति विशेश का नाम नहीं है आदी नादी काल से स्ष्ष्टी का निर्माता का नाम है प्रभू राम चाये वो दश्रत पुत्र के रूप में आए या सदा रहें ये सोभाग्य भारत का कि भारत की भूमी पर उनका जन्म हुआ दश्रत पुत्र राम का और ये राम सबके लिए है क्योंकि इस भारत में विविन्न धर्मों को मानने वाले लोग हैं संदेश्या वाहक तरीके अवतरी थनाश्री राम सर्वधर्म संभावनों संदेश्या वाप्यू वर्लपेस ओर्गेनाजिशन ना जनरल सेक्रेटरी मौलाना एयार शाहिन कास्मी राम लिल्लाना प्रांप्रतिष्टा महुत्सव ने सवनों महुत्सव गणाव्यू उसमें अपनी अपनी दिरिश्टी से सबने राम जी के बारे में अपने विचारों को रखा और मैंने भी अपने विचारों को रखा है राम जी को हम दो रूप में देखते हैं पहला रूप तो उनका ये है कि ओ इस धर्ती पर इस दुनिया में और खास तोर से हमारे भारत में वो आए तो ओ एक संदेश वाहक के रूप में आए उन्होंने एक अच्छा संदेश दिया ताके मानवता फले फूले आगे बढ़े और सब में प्यार और महबत का माहौल बने तो वो राजा दश्रत के पुत्र हैं और मरियादा पुरुश हैं इस रूप में उन्होंने ये संदेश दिया दूसरे जो राम के राम हैं जो सरवयापी हैं जो सचिदानन्द हैं जो कादीर-i-Mutluck है जो सरव-शक्तिमान है जो हर जगा व्याप्त है उस रूप में जो राम का संदेश है वो ये है कि सारी दुनिया को उसने पैदा किया है हम सब उसके बंदे हैं हम सब उसके पैदा किये हुए मखलूक हैं इसलिए हम सब को आपस में मिलजूल कर रहना चाहिए, भाई चारा से रहना चाहिए, तो एक राम है, एक राम के राम है, राम के राम है, जिनको हम खुदा, इश्वर और अल्ला के रोप में मानते हैं. अंदर बने, और विश्व के लिए मरियादा का संदेश यहां से, आज मरियादा का जरूरत है विश्व को, सब जहां में असांदी है, सब परिवारों से ओके, सड़क से अब सब जहां में देते हैं, तो यह 500 साल के बाद इतने जादा प्रोण कली होगे, ऐसा उसका अंदिम जीमा में है, तो मरियादा की जरूरत है, तो यह मरियादा के पार्ट पढ़ाने के लिए, मरियादा पुरिशोतम विर्याजमान होने वाला है, तो यह विश्व को यहां से शिष्व मिलेंगे, पुरा विश्व के लोग यहां आएंगे, जैसे किस प्रगार मरियादा पुर पुर्षो तुम हो गया है तो मर्याता के पार्ट पड़ेगे तो शांदी आ जाएंगे तो सद्वावने आ जाएंगे फादर जी आप जो है वो राम को अपनी दृष्टी में कैसे देखते हैं क्योंकि हिंदू धर्म के लोग उनको परमपिता के तौर पर देखता है लेकिन जब बहार से प्रभू को देखते हो तो कितने अपने लगते हैं वे इस तरिका से देखते राम ये बमापवान कि जीकर करके लिए कीर्श्य को एक दिखाने के लिए और मानिश को इतना प्यार करते हैं इसलिए मानिश की बीच में आया तो बगवान सबके अंदर है अगम रभमास भी हम बोलते हैं तो राम हमारे सबके अंदर है आपके अंदर है मेरे अंदर है लेकिन हम आज उनका विशेश उसे उनका प्रदिमा एक स्टाश्यू लगाएंगे ताकि उनको हमें देखे अभी हम अंदर की बगवान को अनवोग कर सकते हैं तो हमें देखने के लिए बगवान की मूर्थी रहेंगे मंदर बनेंगे बहुए वहां आते समय लोगों की आस्ता बढ़ेंगे जब विश्वास बढ़ेंगे उनके बारे में जानने के लिए कोशिच करेंगे पूरे विश्व तो मर्यादा का पार सब लोग सीखेंगे तो राम हमारे पूरे विश्व के जरूरत है बगवान उनको आम अंदर तो है लेकिन बाहर भी आमें चाहिए मर्यादा पूर्शोतम स्री राम जैमनों महिमा अपरम पार छे राम नाम लिवाती असंसार रुपी सागर पार थे जाये छे दर्म जात उच नीचनों कोई भेडबावते ओ नथी रागता जेती अवद मगरीना द्वार सव राम भक्त माटे कायम खुलदा रहा छे जेम वनवास बाद श्री राम अयोध्या परत फर्या आता अने तेमनों पव्युस भागत थे होतू तेम फरी एकवार राम जैरे राम मंदिर मा विराज मान्थ वाना छे तेरे फरी एकवार धर्मना जातीना वाडा छोड़ी सव कुई श्री रामने आवकार वा थनगनी रहा छे प्रभु श्री राम चौद वर्षना वनवास पची जारे पाचा आविया हता तो ये समय हतो के आखु अयोध्या ही लोले चड़ी होतू कोई धर्मन वातो कोई समाजना वाडावन वाता कोई बंधन वातो अने प्रभु रामने आवकार वा माटे मात्रने मात्र लोको बिवाकला हता फरी एकवार आज परिस्तिती आवीनों भी शेहन प्रभु रामने आवकारा माटे तमाम धर्मना लोको फरी एकवार जैशिरामना नाज साथे मने आवकारी राज है कैमरा पर संद्रेश वाधिर साथे मनीश पुरोईद संदेश न्यूज अयोध्या